आज की वीडियो में हम प्रतिशत पर आधारित प्रश्न सॉल्व करेंगे। इस तरह से प्रश्न हर एक परीक्षा में एक कम से कम एक प्रश्न पूछा ही जाता है। हम यहाँ पर दो प्रश्न सॉल्व करेंगे। प्रश्न संख्या है एक, इसके बाद एक और प्रश्न है उसको भी सॉल्व करेंगे। तो इसे ये दिया गया है प्रतिशत वृद्धि और कमी पर हर बार एक प्रश्न पूछा जाता है, कोई भी एग्जाम आप देंगे तो कैसे सॉल्व किया जाता है ये हम सीखेंगे इस वीडियो में। एक व्यक्ति की आय 10% बढ़ी, कुछ दिनों बाद पुनः 20% बढ़ गई। इस प्रकार व्यक्ति की आय में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? प्रश्न ऐसे वृद्धि और कमी दोनों पर आधारित हैं। धीरे धीरे आप लोगों को दोनों प्रकार के प्रश्न देखने को मिल जाएंगे चैनल पर, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो प्रतिशत वृद्धि कितनी हुई ये हम निकालना सीखेंगे। देखिए, वृद्धि को प्लस में दर्शाया जाता है और यहाँ पर अगर घटने की बात करेगा तो माइनस में दर्शाते हैं, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं प्रतिशत वृद्धि। तो प्रतिशत वृद्धि कैसे निकालेंगे, ये सब फार्मूले के थ्रू ही निकलेंगे, यानी कि शॉर्ट फार्मूले हैं, ठीक है। कैसे निकालेंगे, तो 10% बढ़ी है पहले आय, ठीक है, तो ये यहाँ पर संख्या रहेगी 10। फार्मूला इसमें बता देते हैं कौन सा यूज होगा, x plus y plus x into y upon hundred, ये फार्मूला होता है, ठीक है। और यहाँ पर प्लस माइनस होता है, यानी कि अगर वैल्यू जो है प्लस में है, ठीक, यहाँ पर प्लस हो जाएगा रहेगा और यहाँ प्लस माइनस एक्स में रहेगा। तो यहाँ पर वृद्धि वृद्धि है तो प्लस प्लस में रखना है, तो प्लस में 10 रहेगा। दूसरा यहाँ पर 20% की यहाँ पर भी बढ़ी है बताया गया है, तो ये भी प्लस में ही रहेगी संख्या। और दोनों जब प्लस में है तो यहाँ पर भी 10 गुणे 20 हो जाएगा ऊपर और बटे में हो जाएगा 100, ये फार्मूले का, ठीक है। तो एक जीरो यहाँ मिल रहा है, एक जीरो यहाँ पर, एक जीरो यहाँ पर, एक जीरो यहाँ पर कट गया, इधर दो ही बचेगा और इधर 10 और 20 दोनों जोड़ेंगे तो 30 हो जाएगा और इधर दो कम दो प्लस दो, ठीक है। तो इस तरीके से आ जाएगा 32। तो 32% की वृद्धि हुई है, तो प्लस में आई है संख्या, यानी 32% की नेट वृद्धि हुई है, ठीक है। तो व्यक्ति की आय पहले 10% बढ़ी थी, कुछ दिनों बाद 20% बढ़ गई। तो इस प्रकार व्यक्ति की आय में कुल कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, तो कुल जो वृद्धि है वो 32% की हुई है, ठीक है। अगला प्रश्न इसी पर आधारित हम सॉल्व करते हैं। मोहन ने अपना व्यय पहले पंद्रह पंद्रह प्रतिशत घटाया, ठीक है। तो व्यय यानी कि खर्च अपना पंद्रह प्रतिशत घटा दिया, पुनः पाँच प्रतिशत घटाया। तो पहले पंद्रह प्रतिशत घटाया, फिर पुनः पाँच प्रतिशत घटा दिया। इस प्रकार उसके व्यय में कुल कितने प्रतिशत की कमी हुई, अब बताना है कुल टोटल जो है कुल कितने प्रतिशत की कमी हुई है ये। तो यहाँ पर प्रतिशत कमी बतानी है।
तो देखिए हमने क्या बताया था, कम करने की बात करेंगे तो माइनस में, तो यहाँ पर हम माइनस पंद्रह लिखेंगे, ठीक है। अब माइनस यहाँ पंद्रह पाँच प्रतिशत फिर से घटाया पुनः, ठीक है, तो फिर से हम माइनस पाँच लिखेंगे, ठीक है, इस तरीके से लिख लेंगे। उसके बाद प्लस में यहाँ पर वैल्यू रहेगी फार्मूले के हिसाब से, दोनों वैल्यू जो है हमारी ये माइनस में, तो माइनस पंद्रह गुणा कर देंगे, इधर माइनस पाँच बटे में रखेंगे सौ, इस तरीके से इसको रखेंगे। अब यहाँ पर संख्याओं को काटना है और काट के आप देखेंगे इसका आंसर क्या निकलेगा। इन दोनों को अगर जोड़ेंगे तो माइनस माइनस दोनों संख्याएं हैं तो ये बन जाती हैं माइनस का बीस, फिर प्लस का निशान है, यहाँ पर संख्याएं हमारी कट जाएंगी तो डायरेक्ट हम काट सकते हैं इसे। पाँच कम पाँच, पाँच दूना दस, एक जीरो बचेगा यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर भी पाँच से कट सकती है, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौके बीस, तो कुल मिलाकर ये भी संख्या माइनस की, ये भी माइनस की, दोनों आपस में गुणा कर जाएंगे तो तीन कम तीन, ये प्लस का आ जाएगा यानी तीन, तो तीन बटा बन जाएगा, नीचे संख्या बची थी चार, तो इस तरीके से लिख लेंगे। तो छोटा सा सवाल है, इस तरीके से इसको लिख लेंगे, इसके नीचे वन, और हर इसके जब डिफरेंट होते हैं तो आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं या लासा लेके कर सकते हैं, चार कम चार और क्रॉस करेंगे, चार दूना आठ, एक जीरो, माइनस की संख्या थी माइनस, और प्लस लगा प्लस, तीन कम तीन, ठीक है, इस तरीके से आप कर लेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर देखना है माइनस का अस्सी है प्लस का तीन, तो इसमें से घटा देंगे तो यहाँ बचेगा सतहत्तर, ठीक है, तो सतहत्तर बटा चार, ये भी संख्या है माइनस में, ठीक है, तो इस तरीके से माइनस में आ गया। माइनस में आने के बाद इसको क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे यहाँ पर चार से सतहत्तर को, ठीक, चार कम चार बचेगा इधर तीन, इधर बचेगा सात, चार सते अट्ठाईस, चरवठ बत्तीस, चार नाम छत्तीस, तो चार नाम छत्तीस से लगा दीजिए यहाँ पर, तो बचेगा एक, फिर ठीक है, तो इसको फ्रैक्शन में लिख सकते हैं, यहाँ पर आंसर बना लेते हैं। चार से भाग दिया गया था, उन्नीस बार लगा, रिमाइंडर हमारा वन बचा, प्रतिशत लगा देंगे। प्लस में संख्या, सॉरी माइनस में संख्या है तो यहाँ पर कमी की बात करेगा, क्योंकि माइनस में आंसर आ रहा है, क्योंकि माइनस में संख्या थी यहाँ पर, ठीक है, तो इसलिए उन्नीस सही एक बटा चार प्रतिशत की कमी होगी, ठीक है, तो इस आंसर का होगा कमी पर आधारित, ठीक है। उम्मीद करते हैं छोटे से प्रश्न आप लोगों को अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना।